नमस्कार दोस्तों, Filmy Tashan यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे dharmendra और Rajesh Khanna की अभिनय सजी फिल्म धर्म और कानून के बारे में और जानेंगे फिल्म का बजट, बॉक्स ऑफिस कलेक्शन और फिल्म से जुड़े कुछ अनसुने फैक्ट। तो दोस्तों चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धर्म और कानून एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जिसे 3 अगस्त 1984 को रिलीज किया गया था। फिल्म के निर्माता है प्राणलाल मेहता और फिल्म को निर्देशित किया है साउथ फिल्मों के जाने माने निर्देशक जोशी ने। इस फिल्म में अपनी अदाकारी का जादू बिखेरा है Dharmendra, Rajesh Khanna, Aasha Parekh, Jaya Prada, Vinod Mehra, Supriya Pathak, Danny Denzongpa, Paresh Rawal, Mazhar Khan, Dheeraj Kumar, Iftekhar, Om Shivpuri, Shri Ram Lagoo, Manmohan Krishna, Birbal और राम मोहन शर्मा ने। फिल्म के गीत लिखे हैं अनजान, रविंद्र रावल और फारूक कैसर ने तथा संगीत दिया है कल्याण जी आनंद जी ने। फिल्म के एल्बम में टोटल 5 गाने हैं जिन्हें अपनी मधुर आवाज में गाया है किशोर कुमार, आशा भोसले, शैलेंद्र सिंह, अलका याग्निक, भूपिंदर सिंह और वाणी जयराम ने। फिल्म को IMDb की ओर से 10 में से 6.9 की रेटिंग मिली हुई है और 79% गूगल यूजर ने पसंद किया है। दोस्तों बात कर लेते हैं फिल्म के बजट और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। फिल्म का बजट 2 करोड़ रुपए था और इस फिल्म ने भारत में 3 करोड़ 84 लाख का कारोबार किया था। अगर फिल्म के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म ने 6 करोड़ 50 लाख का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया था। दोस्तों बता देते हैं फिल्म से जुड़े कुछ अनसुने फैक्ट के बारे में। फैक्ट नंबर 1, यह फिल्म 1982 में रिलीज हुई। निर्देशक जोशी द्वारा ही निर्देशित मलयालम फिल्म आरंभम की रीमेक है। मलयालम फिल्म आरंभम का रीमेक हिंदी के अलावा तमिल में येजु तथा सतांगल के नाम से बनाया गया था, जो 1984 में रिलीज हुई थी। फैक्ट नंबर 2, इस फिल्म की शूटिंग के दौरान Rajesh Khanna सेट पर काफ़ी देर से आते थे, जिससे dharmendra को Rajesh Khanna का काफ़ी लंबा इंतजार करना पड़ता था। एक दिन Rajesh Khanna देर से आए और अपने मेकअप रूम में चले गए और काफ़ी इंतजार के बाद मेकअप रूम से बाहर नहीं निकले, जिससे dharmendra को काफ़ी गुस्सा आया और Rajesh Khanna का मेकअप रूम खोजने लगे। तभी Rajesh Khanna को उनके एक दोस्त ने आकर बताया कि उन्हें dharmendra खोज रहे हैं और वह बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं। Rajesh Khanna dharmendra के गुस्से को जानते थे, और वह चुपके से स्टूडियो से भाग खड़े हुए और धर्मेंद्र के गुस्से का शिकार होने से बच गए। फैक्ट नंबर 3, Rajesh Khanna इस फिल्म में पिता और पुत्र की दोहरी भूमिका में दिखाई दिए थे। पहले Rajesh Khanna को सिर्फ पिता की भूमिका निभानी थी और बेटे की भूमिका किसी अन्य अभिनेता को निभाना था। फिर यह तय किया गया कि Rajesh Khanna पिता और पुत्र की दोहरी भूमिका निभाएं, लेकिन Rajesh Khanna डबल रोल नहीं निभाना चाहते थे और बेटे के रोल के लिए तारीखें नहीं दे रहे थे। फिर निर्माता प्राणलाल मेहता के समझाने पर काफी मुश्किल से तैयार हुए। फैक्ट नंबर 4, पहले इस फिल्म में संगीतकार के तौर पर राम लक्ष्मण को साइन किया गया था, लेकिन कुछ निजी कारणों से राम लक्ष्मण ने यह फिल्म छोड़ दी। तब उनकी जगह संगीतकार के रूप में कल्याण जी आनंद जी को साइन कर लिया गया। फैक्ट नंबर 5, इस फिल्म में जया प्रदा की आवाज़ को एक डबिंग आर्टिस्ट के द्वारा डब किया गया था। फैक्ट नंबर 6, मलयालम फिल्मों के जाने माने निर्देशक जोशी की यह पहली हिंदी फिल्म है और इस फिल्म के बाद 1987 में रिलीज हुई फिल्म इतिहास और 1988 में रिलीज हुई फिल्म न्यू दिल्ली का निर्देशन किया। फैक्ट नंबर 7, धर्मेंद्र और Rajesh Khanna की एक साथ यह दूसरी फिल्म है। इस फिल्म से पहले 1982 में रिलीज हुई फिल्म राजपूत में एक साथ दिखाई दिए थे। फैक्ट नंबर 8, Rajesh Khanna और आशा पारेख की एक साथ यह आखिरी फिल्म है। Rajesh Khanna और आशा पारेख ने एक साथ सिर्फ 4 फिल्मों में काम किया है, जिनमें बहारों के सपने, आन मिलो सजना, कटी पतंग और धर्म और कानून जैसी फिल्में शामिल हैं। फैक्ट नंबर 9, 1984 की कमाई के मामले में यह फिल्म 5वें नंबर पर थी। दोस्तों, ये जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फिल्मों से जुड़ी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और वीडियो में।